हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। देखिए, एक नई कुंडली अध्ययन के लिए कमेंट बॉक्स में आई थी, इसका अध्ययन करेंगे। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप भी अपनी कुंडली का अध्ययन कराना चाहते हैं तो डेट ऑफ़ बर्थ, पैलेस और स्थान ज़रूर डालिएगा कमेंट बॉक्स में, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा फ्रेंड्स, जिससे आपको पता चल सके कि आपकी कुंडली का अध्ययन जो है हो चुका है। देखिए फ्रेंड्स, ये वृश्चिक लगन की कुंडली है और वृश्चिक लगन के जो स्वामी होते हैं मंगल होते हैं। तो मंगल देखिए यहाँ पे कर्म भाव में बैठे हुए हैं, तो इस प्रकार लग्नेश का संबंध जब भी कर्म भाव से बनता है, अपने आप में ही ये राजयोग की स्थिति हो जाती है। जब भी इस तरह से लग्नेश कर्म भाव से संबंध बनाता है तो व्यक्ति कर्म ही बहुत अच्छे करता है, ज़बरदस्त करता है और कर्म कर्म करने वाला व्यक्ति हो जाता है कि कर्म जो है बढ़ चढ़ कर करता है और पुरुषार्थी होता है, मेहनती होता है। इस प्रकार का संबंध बनता है। जब लग्नेश जो है कर्म भाव में बैठता है तो ये श्रेष्ठ स्थिति हो जाता है कि व्यक्ति कभी भी खाली नहीं बैठता है, कुछ ना कुछ अपना कार्य जो है करता रहता है धन कमाने के लिए, अर्जित करने के लिए। ये यहाँ पर अच्छी स्थिति यहाँ पर बनी हुई है। दूसरा, वृश्चिक लगन के जो व्यक्ति होते हैं क्रोधी स्वभाव के होते हैं, जल्दी निर्णय लेने वाले होते हैं, जल्दबाजी में निर्णय ले लेते हैं और गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है इनको। और दूसरा देखिए, अपने शत्रुओं को भी ये नहीं छोड़ते हैं, शत्रुओं से भी बहुत ही बदला लेने की प्रवृत्ति इनमें होती है फ्रेंड्स। अब देखिए, दूसरा वृश्चिक लगन जो होता है अग्नि तत्व का लगन होता है और स्थिर लगन होता है। सॉरी फ्रेंड्स, वृश्चिक लगन जो है जल तत्व लगन होता है। राशि इनकी धनु राशि बनती है और राशि जो होती है अग्नि तत्व की होती है। तो इस इस प्रकार से राशि और लगन का संबंध मैंने बताया है। और वृश्चिक लगन जो होता है स्थिर लगन होता है। तो इस प्रकार से 50 परसेंट आप पर चंद्र राशि का प्रभाव और 50 परसेंट जो है आप पर लगन का प्रभाव रहता है। तो इस प्रकार से आपकी चंद्र राशि जो है धनु राशि है। और अब देखिए फ्रेंड्स, लगन में ही सूर्य बैठे हुए हैं, बुध बैठे हुए हैं, बुध आदित्य योग यहाँ पर बना हुआ है। श्रेष्ठ स्थिति है अपने आप में ही, बहुत अच्छा माना जाता है बुध आदित्य योग ज्योतिष में। और गुरु का बैठना लगन में, तो गुरु जब भी लगन में हो, होते हैं तो व्यक्ति अपने आप में ही भाग्यवान हो जाता है। लाख दोष हो कुंडली में तो गुरु अकेले ही उन दोषों का निवारण करते हैं। इस प्रकार गुरु को हमेशा ही कारक माना गया लगन में, सूर्य को भी। तो यहाँ पर बहुत ही श्रेष्ठ स्थिति लगन की बनी हुई है। लेकिन देखिए फ्रेंड्स, गुरु के पास अंश बल बिल्कुल ही कम कम है, मृत अवस्था के हैं। तो इस प्रकार से जब भी ग्रह के पास अंश बल कम हो जाता है तो उसका प्रभाव भी बिल्कुल ही कम हो जाता है। तो इस इस प्रकार से गुरु के पास बिल्कुल ही बल नहीं है। और दूसरा बुध यहाँ पर, बुध आदित्य योग का प्रभाव यहाँ पर फिफ्टी फिफ्टी रहेगा फ्रेंड्स, क्योंकि देखिए बुध जो है अष्टमेश भी हैं और अष्टम भाव जो होता है परेशानियों को ही दर्शाने वाला होता है। तो इस प्रकार से अष्टमेश का संबंध जब लगन से बनता है तो जिस प्रकार से बुध आदित्य योग सौ परसेंट लाभ देता है तो उस लाभ में कमी आ जाती है, क्योंकि त्रिक भाव का स्वामी लगन से संबंध बना रहा है तो जो सौ परसेंट लाभ देते हैं योग तो उसका फिफ्टी परसेंट वहाँ कम हो जाता है फ्रेंड्स। तो इस प्रकार से जो लाभ ज़्यादा मिलना चाहिए तो लाभ में कमी आ जाती है। इस प्रकार से ज्योतिष में अपने ग्रह काम करते हैं, जिससे हमें लगता है कि राजयोग की स्थिति है, लेकिन राजयोग नहीं बन रहा है तो इस प्रकार से राजयोग जो है कम हो जाते हैं फ्रेंड्स कुंडली में जब खराब भाव का संबंध जब बन जाता है लगन से। अब देखिए फ्रेंड्स, लगन में ही गुरु का बैठना और दूसरा आपकी धनु राशि है और दूसरा वृश्चिक लगन के व्यक्ति हैं ये, तो आपकी वाणी भी यहाँ कड़वी रहने वाली है। गुरु का संबंध जब भी लगन से बनता है तो व्यक्ति सत्य बोलने वाले होते हैं, तो इस प्रकार से सत्य बोलते हैं और कड़वा बोलते हैं क्रोधी होने के कारण। तो इस प्रकार से आप अपनी वाणी को थोड़ा कंट्रोल रखें। आपकी बातों से जो है दूसरे सामने वाले व्यक्ति को आप जल्दी ही शत्रु बना सकते हैं अपनी कड़वी वाणी तो, तो इस प्रकार का प्रभाव भी यहाँ पर रहेगा। तो इस प्रकार आप ज़्यादा सत्य बोलने से बचिए फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, बच्चों की छुट्टियाँ चल रही हैं तो वीडियो में आवाज़ आ रही है तो आपको परेशानी हो सकती है, उसके लिए माफ़ी चाहूँगी क्योंकि बच्चे घर पे ही हैं तो वीडियो बनाने में परेशानी हो रही है मुझे। तो बच्चों के घर पे होने से थोड़ी सी वीडियो में जो है कुछ आवाज़ें आएँगी फ्रेंड्स, तो उन्हें इग्नोर कीजिएगा क्योंकि बच्चों को बाहर नहीं भेजा जा सकता है, तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगी फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स, शनि यहाँ कुंभ राशि में बैठे हुए हैं। वैसे तो यहाँ शश योग का निर्माण कर रहे हैं, अच्छे माने जाते हैं। सभी प्रकार की सुख सुविधाएँ जो है यहाँ शनि देते हैं। कोई भी भौतिक सुख सुविधाएँ की कमी यहाँ पर शनि नहीं करते हैं। मकान, भवन, वाहन और कई प्रकार के मकान व्यक्ति के पास होते हैं जब भी शनि यहाँ बैठते हैं शश योग में। लेकिन माँ का घर होता है तो पाप ग्रह होता है, तो भौतिक सुख सुविधाओं के लिए तो अच्छा माना जाता है, लेकिन घर में कलहपूर्ण तनाव ये देते हैं शनि यहाँ पर। देखिए माता पिता के संबंधों में भी तनाव की स्थितियाँ उत्पन्न हो जाएगी क्योंकि मंगल सामने बैठे हुए हैं तो विस्फोटक प्रभाव रहेगा, तो व्यक्ति का मन भी घर में नहीं लगता है, इस प्रकार की स्थिति रहती है। और व्यक्ति जो है अपने घर से निरंतर बाहर ही शांति महसूस करता है। और दूसरा देखिए शनि पर राहु की पांचवी दृष्टि का संबंध बन रहा है, एक दो तीन चार पाँच, तो माँ की सेहत जो है खराब रहने की संभावना यहाँ बन रही है। हो सकता है कोई दीर्घकालिक रोग की संभावना भी माँ को हो सकती है। हड्डियों में दर्द वगैरह, नसों में खिंचाव की तकलीफ यहाँ पर राहु शनि की दृष्टि संबंध से दे देते हैं फ्रेंड्स।
और दूसरा, कार्य में भी उतार चढ़ाव की स्थिति मंगल शनि के दृष्टि संबंध से बनी रहेगी, कभी कार्य उतार चढ़ाव की स्थिति से। और दूसरा, दसवीं दृष्टि लगन पर पड़ती है, जो मैंने श्रेष्ठ स्थिति बताई है तो उसमें शनि अपना काम करेंगे, क्योंकि कार्य को विलंब करवा देते हैं। लगन पर दसवीं दृष्टि होगी शनि की तो कोई भी कार्य जो है आपका वक्त पर नहीं होता है, वो देर से काम बनते हैं और, और कार्य जो है विघ्न बाधा परेशानी से बनता है, तो इस प्रकार की स्थिति यहाँ पर बन जाएगी। जो शुभ स्थिति है तो उसमें कमी इस प्रकार से आ जाती है, लेकिन फिर भी व्यक्ति को धन की कमी कभी नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पर देखिए सूर्य मंगल का जो परिवर्तन योग भी है यहाँ पर बना हुआ है। सूर्य जो है मंगल की राशि में और मंगल मंगल जो है सूर्य की राशि में, तो ये श्रेष्ठ परिवर्तन यहाँ पर अपने आप में ही बना हुआ है, तो धन की कमी तो कभी भी व्यक्ति के पास नहीं होगी। लेकिन बाकी ग्रहों की स्थिति से थोड़ी, क्योंकि कभी भी किसी का जीवन जो है बिल्कुल ही सफलतापूर्वक गुजरे ऐसा नहीं हो सकता। उतार चढ़ाव सबकी लाइफ में होते हैं, किसी के ज़्यादा किसी के कम। इस प्रकार से धन की स्थिति यहाँ पे अच्छी है तो वहाँ मानसिक तनाव की स्थिति भी यहाँ दिखाई दे रही है, क्योंकि देखिए फ्रेंड्स अब यहाँ पे शुक्र राहु का लंपट योग भी यहाँ पर बना हुआ है, तो ये ज्योतिष में अच्छा नहीं माना जाता। बारहवें घर में तो राहु वैसे भी अच्छा नहीं होता, क्योंकि बारहवां घर बनता है कुंडली का ये, यहाँ से लगन से गिनने पर, तो शुक्र राहु का लंपट योग बनता है जब भी, तो चारित्रिक कमी भी व्यक्ति में आ जाती है। तो और भोग विलासिता पर जो है व्यक्ति बढ़ चढ़कर खर्च करने वाला हो जाता है, तो धन की बर्बादी भी यहाँ पर बहुत दिखाई दे रही है फ्रेंड्स। और दूसरा देखिए सूर्य का लगन में होना, गुरु का और बुध का और मंगल का यहाँ कर्म भाव में बैठना, तो ऐसे व्यक्ति शनि भी देखिए शश योग में है तो राजनीति में भी बहुत सफल हो जाते हैं, राजनीति में भी बहुत सफलता ऐसे व्यक्तियों को मिलती है, और हो सकता है सरकारी नौकरी में भी सफलता प्राप्त करने में यह स्थिति बहुत अच्छी यहाँ पर बनी हुई है। अब देखिए पत्नी का कारक भी बनता है शुक्र, तो यहाँ पत्नी का की सेहत भी जो है खराब रहने की संभावना यहाँ दिखाई दे रही है, और व्यक्ति जो है घर में ध्यान न देकर बाहर भोग विलासिता के प्रति भागने वाला यहाँ पर राहु शुक्र की युति से बनी हुई है कि व्यक्ति जो है बाहर सुख ढूँढने की कोशिश करता है। इस प्रकार की कमी भी यहाँ पर दिखाई दे रही है शुक्र राहु के लंपट योग से फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स, गुरु जब भी लगन में बैठते हैं तो इनके शुभ भाव पर दृष्टि का प्रभाव जो है गुरु का होता है। गुरु की पांचवी दृष्टि संतान भाव पर पड़ती है तो आपके संतान श्रेष्ठ रहने की संभावना यहाँ पर बनी हुई है। आपकी संतान बहुत ही अच्छी होगी, भाग्यशाली होगी और वैवाहिक जीवन भी भले ही कमी आई है इसमें। देखिए भौतिक सुख की जो मैंने चर्चा की अभी, लेकिन गुरु की दृष्टि संबंध से यहाँ बचाव जो है हो जाएगा। तो इस प्रकार की स्थिति यहाँ सप्तम भाव पर गुरु की दृष्टि होने से भी आपका बचाव होगा। और दूसरा आठ नौ नौवीं दृष्टि गुरु के भाग्य भाव पर उच्च की दृष्टि पड़ेगी। गुरु कर्क राशि में उच्च के माने जाते हैं तो यहाँ भी श्रेष्ठ स्थिति भाग्य, अपने आप में व्यक्ति भाग्यशाली रहता है जब भी इस प्रकार से गुरु लगन में बैठता है। तो फ्रेंड्स, लेकिन गुरु जो है प्रभाव अच्छा नहीं दे पाएँगे क्योंकि गुरु मृत अवस्था के हैं तो इसके उपाय के लिए आपको गुरुवार के व्रत कर सकते हैं आप, या अपनी, आपकी पत्नी कर सकती है और नित्य ही मंदिर में जाना चाहिए और शंकर भगवान की आराधना भी कर सकते हैं आप। देखिए, चंद्रमा आपके धन भाव के कारक हैं तो इस प्रकार से शंकर भगवान को दूध से अभिषेक करना तो इस प्रकार से देखिए हनुमान चालीसा का पाठ कर सकते हैं आप। शनि के अच्छे लाभ के लिए शनि मंगल का दृष्टि संबंध जो है माता पिता के संबंधों में और पारिवारिक पारिवारिक घर का जो माहौल होगा वो भी कलहपूर्ण रहने की संभावना तो इस प्रकार से हनुमान चालीसा का पाठ कर सकते हैं। निरंतर आप मंगलवार के दिन और दर्शन कर सकते हैं हनुमान जी के। तो इस प्रकार के छोटे छोटे उपाय कर कर आप जो श्रेष्ठ स्थिति है ग्रहों की, उनका प्रभाव ज़्यादा ले सकते हैं फ्रेंड्स। और दूसरा, शनि जब भी यहाँ चतुर्थ भाव में अकेले है, होते हैं तो वृद्धावस्था को ज़रूर ख़राब कर देते हैं। ये ज्योतिष का सूत्र था फ्रेंड्स तो मुझे याद आ गया तो मैंने आपको बता दिया। तो I hope friends आप लोगों को कुंडली अच्छी लगेगी। अगर अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा फ्रेंड्स। Thank you friends.